हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप? और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आवाज़ भी मेरा जो है ना वो थोड़ा थोड़ा अभी मतलब गलाला करने से ना गर्म पानी से थोड़ा अभी सही है, गला में जो है वो दर्द नहीं है। तो अभी हम मंदिर आए हुए हैं, काली जी के मंदिर। आप ये सोच रहे होंगे ये कितना पूजा दिखा रही है, कितना क्या दिखा रही है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे जब हम बीमार थे ना, मैं और मेरे हस्बैंड, तो सभी लोग जिसको जहाँ समझ में आया वो वहाँ पे मन्नत मान दिया था कि ये कर लेंगे। मतलब जैसे कि कोई काली जी को मान दिया था, कोई कहीं मान दिया था, कोई बरम बाबा को मान दिया था। तो वही मन्नत पूरा करने आई हूँ। और अब आई हूँ तो जितना हो सकता है उतना सारे मन्नत पूरे करके ही जाऊँगी। और बाकी जो बचेगा अभी बहुत कुछ, मम्मी ने भी बहुत कुछ मान दिया था कि इन दोनों लोग का तबीयत बिल्कुल सही हो जाए तो अभी कथा सुनना है। बाकी जितने भी मन्नत है मैं नेक्स्ट टाइम आऊँगी तो मैं मान दूँगी। और आज देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये वाली साड़ी पहनी है, ये देखिए। और आज मैंने बिछिया भी नया पहना, मैं दिखाती हूँ आपको।
उससे कहो जब मैं चलेगी तो चलाए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तालाब है
बहुत अच्छा नेचर है यहाँ का।
और यहाँ का जो नेचर है वो बहुत अच्छा है। पूरी चारों तरफ हरियाली है, यहाँ का नज़ारा ही कुछ और है। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, हवा इतना अच्छा चल रहा है कि बिल्कुल पंखे की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे देखिए, अभी मैं पूजा करते हुए आपको दिखाऊंगी, तो मैंने सोचा पहले आप लोग से बातें कर लूँ फिर पूजा करूँगी।
तो दिखा दो। अभी नहीं, अभी धोतिया वोतिया दिखाएगी।
और गर्मी तो नहीं ज़्यादा लग रही है, पर अभी चल के आई हूँ ना तो थोड़ा लग रहा है। और जो ये तालाब देख रहे हैं ना, इस तालाब में कमल का फूल सब लोग लगाए हैं, सिंघाड़ा लगाए हैं सब लोग। ये देखिए, ये जो दिख रहा है तालाब जो दिख रहा है। और मैं आपको यहाँ का व्यू दिखाती हूँ। ये देखिए कितना खूबसूरत व्यू है ना। फिर जब ससुराल चली जाऊंगी तो वही रूटीन रहेगा, जैसे कि डेली खाना बनाना, बस घर में रहना, कहीं नहीं जाना आना।
वो इतना बढ़िया
कभी कभी जाती हूँ, ज़्यादा नहीं जाती हूँ। तो अभी मायके आई हूँ तो थोड़ा घूम लूँ। और मन्नत भी पूरा उतना आती हूँ तो नहीं घूमती हूँ, लेकिन मन्नत की वजह से मैं जगह जगह जा रही हूँ। और ये जो है ना दीदी का गांव है, तो दीदी के गांव में जो काली जी हैं, यहाँ की प्रसिद्ध काली जी हैं। तो आज मैंने कोई स्टाइल नहीं बनाए थे देखिए। तो काली जी जो है ना वो बहुत यहाँ की प्रसिद्ध हैं। तो दीदी ने मान दिया था कि ये लोग जब एकदम बिल्कुल ठीक हो जाएंगे तो दोनों लोग आएंगे और यहाँ पे जो है हलवा पूड़ी यानी कि कढ़ाई चढ़ाएंगे। तो हस्बैंड चले गए हैं, मैं अकेले आई हूँ और उनको ज़्यादा दिन की छुट्टी नहीं मिली थी, तो इसीलिए मैं अकेले ही आई हूँ पूजा करने यहाँ पे। और अभी मैं वेट कर रही हूँ, पानी लाना भूल गई थी, तो ज्योति और लक्ष्मी दोनों लोग गई हैं पानी लेने वहाँ घर से, घर पास में ही है, ज़्यादा दूर नहीं है दीदी के। तो मैं आपको अपनी बिछिया दिखाती हूँ, मुझे बहुत अच्छी लगी और मम्मी ने गिफ्ट की है ये बिछिया, तो दिखाती हूँ आपको।
मम्मी कहिए, मम्मी बात काट दे
और चारों तरफ इतना खूबसूरत व्यू है यहाँ का फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा रही हूँ, कितना सुंदर लग रहा है। और
सोमवार को कितने बजे?
वो देखिए दीदी है, क्षमा है, लीजिए बातें कर लीजिए इन लोग से भी।
क्या बोले हाजिर।
ये देखिए हमने हलवा और पूड़ी बना के लाया है।
हेलो फ्रेंड्स, जय माँ काली।
दीदी बोलो।
जय माँ काली।
दीदी ज़्यादा नहीं बोल पाती है ना अभी कैमरे के सामने, तो इसलिए।
दिखाइए, देखो हम लोगों ने हलवा पूड़ी बनाया है।
तो ये देखिए यही है हलवा पूड़ी हमने बनाया है, ये देखिए।
काली माँ को यही चढ़ता है।
और किचन में इतना ज़्यादा गर्मी लग रहा था ना कि मैंने बिल्कुल सूट नहीं किया, मैं अभी यहाँ पे ही सूट कर रही हूँ। तो मैं आपको बिछुआ दिखाती हूँ मेरा कितना खूबसूरत बिछुआ। ये मेरी बिछिया है, मैंने नेल पेंट नहीं लगाया, कल पूजा में अलता लगाई थी ना तो वही लगा है। और ये देखिए फ्रेंड्स,
दो बिछिया क्यों नहीं पहनती हो?
दो नहीं पहने क्योंकि मन नहीं किया, ये एक ही था, बड़ा था तो इसको पहन लिए। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि बिछिया कैसी लगी। और क्षमा कुछ भूल नहीं रही हो, वो देखो तुम्हारा पर्स कहाँ पड़ा हुआ है।
क्या है दी?
ये देखिए फ्रेंड्स, इतनी लापरवाह लड़की है ये ना कि <laughs> पर्स वहाँ फेंक दी और आके यहाँ पे बैठ गई। और जबकि ज़्यादा दूर चल के नहीं आई है, फिर भी जो है ये।
तो पूजा करने आए थे, ध्यान नहीं दे रही तो बोल दे।
मैं बहुत थक गई थी, पूजा करने आई थी इसलिए मैं ध्यान नहीं दे पाई।
वो लोग आ रहे हैं ना, उन लोग को दिखा दो, देखो कितना धीरे धीरे आ रही है।
देखो साड़ी कितना
और कहाँ पे आ रही हैं वो सब
कितना स्लो आ रही है सब्जी।
बहुत जोर से
बताइए। एक लोटा पानी लेने गई है, इतना नज़दीक दीदी के घर से है, और ये सब इतना टाइम भी लगा रही हैं। अभी हमें कहीं और भी जाना है।
आएगा, यहाँ से आएगा।
आ गया दीदी यहाँ से। फ्रेंड्स मेरी सिस्टर जो है कितनी स्लो चल के आ रही है, जैसे लग रहा है कि अभी कोई काम ही नहीं है। देखिए, और दीदी का घर वहाँ जो ब्लू वाला आप दिख रहा है ना, ब्लू वाला मतलब कुछ बैनर दिख रहा है बोर्ड टाइप का, उसके पीछे जो पेड़ दिख रहा है उसके पीछे दीदी का घर है, तो ज़्यादा दूरी पे नहीं है।
मैंने
देखिए आ गई सब।
चलो बाहर से दिखा देना, अंदर से मत दिखा।
अब हम पूजा कर लेते हैं।
नीता है सिर्फ मेरा रूम।
नेचुरल बोला जाए ना, जो बोलते तुम समझ जाओ, तुम लोग क्या बोलने
हाँ बैठ जा, सब लोग यहीं बैठते, यहीं पटिया बैठ के पूरी बेल रही।
आ जाओ अंदर, अंदर आ जाओ ज्योति।
अरे हाँ चलो ऐसे ऐसे आ जाओ, यहीं आ जाओ।
मेरा पर्स पकड़ लो तुम।
इसको आवाज
मेरा चप्पल लेके आ जाओ।
हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और अभी मैं दीदी के गांव आई हूँ। ये जो है ना, ये समय मैया है, इनका पूजा मैं कर लूँगी। फिर बाहर काली मैया है, उनका पूजा कर लूँगी और बांसदेव बाबा का कर लूँगी। आप सोच रहे होंगे ना कि ये कितना पूजा कर रही है, तो ये सारी मन्नत की पूजा है। मैं सारी मन्नत अभी कंप्लीट कर रही हूँ और अभी तो बहुत सारी मन्नत है और नेक्स्ट टाइम आऊँगी तब पूरा करूँगी। अभी तो बहुत सारे, अभी कम से कम 10-12 मन्नत है जो मैंने पूरी नहीं की है, तो वही पूरा कर रही हूँ और उसी का ब्लॉग आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ।
तुम्हारे में पूरब उधर कैसे हो गया? क्या कि पूरब उधर हो गया
डालोगे सब देखेंगे, हम तुम्हें सब देखते हैं, बानी मम्मी सब देख रहे हैं।
तो जब पूजा हो गया था ना तो हम घर आ गए थे। और ये देखिए दीदी के गांव का व्यू कितना खूबसूरत लग रहा है, चारों तरफ हरियाली। ये जितने खेत देख रहे हैं ना सब में धान लग गए हैं। और ये जो नहर मैं दिखा रही हूँ, यही से यहाँ के किसान जो हैं वो पानी लेते हैं नहर की, मतलब खेत की सिंचाई करने के लिए। और पूजा करने के बाद हम घर आ गए थे। दीदी जो है वो सिर पे पल्लू ली है क्योंकि वो उसका गांव है तो वो वहाँ की बहू है, इसलिए वो घूंघट काट के चल रही है। और ये देखिए साइड में दीदी है, बीच में छोटी सिस्टर है और फिर मैं हूँ। और फिर हम घर के लिए जा रहे थे, मतलब दीदी घर पे शाम हो गया था। पूजा हम लोग 9 बजे किए थे, दिन भर दीदी घर पे थे और शाम हो गया था, फिर जा रही थी मैं मायके। और मेरी गोद में ना लाडो है, मेरी तीसरी नंबर वाली सिस्टर की बेटी जो जुड़वा हुए हैं वो है। तो वो कहीं भी हम जाते हैं तो हमारे साथ तैयार हो जाती है जाने के लिए और साथ में ही चली जाती है। कोई भी अगर घर से बाहर जाएगा तो तैयार हो जाती है जाने के लिए। और खिड़की में से दीदी देख रही है कि बहू है इसलिए बाहर नहीं निकल रही थी ना, तो वो खिड़की में से ही देख रही थी। और फिर हम लोग जल्दी चले गए थे शाम होने से पहले ही, क्योंकि हमें जाना था। दूरी तो ज़्यादा नहीं है पर समय से पहले निकल जाएंगे तो अच्छा होगा, क्योंकि बारिश भी, मौसम जो है बारिश का बन गया था और इसीलिए हम जल्दी निकल गए घर। तो और ये मेरी जो सिस्टर है उनके हस्बैंड हैं, उनकी गाड़ी से ही हम घर चले जाएंगे। तो अभी मैं जा रही हूँ अपने मायके। चुप नहीं रहोगी क्या? तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी हम जा रहे हैं अपने घर। मैं आपको यहाँ का व्यू दिखा रही हूँ। ये देखिए धान लहलहा रहे हैं और बादल भी गरज रहा है देखिए। तो जल्दी से हम घर चले जाएंगे।
तो आजा लाडो जाओगी?
और मैंने सोचा मैं आपको दिखा दूँ, पूरे धान लहलहा रहे हैं, पूरा हरा हरा चारों तरफ। देखिए कितना खूबसूरत खेत लग रहा है ना। और ये देखिए, देखिए ज्योति जो है ना छुप रही है। एक मिनट मैं इसे पकड़ लूँ जरा ऐसे। ज्योति ये देखिए लक्ष्मी, देखिए वो बोल रही ऐचे, ये लक्ष्मी है। ये देखिए ज्योति आ जाओ, आ जाओ बेटे, शर्माते नहीं है। और ये देखिए यहाँ पे बैठी है क्षमा एंड उनके हस्बैंड।
लाडो को खिला दो बेटा।
और मैं दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, बहुत मुझे अच्छा लग रहा था यहाँ पे, दीदी के गांव में बहुत अच्छा लग रहा था। ये देखिए ये यहाँ का नहर है। तो अभी मैं दीदी के घर से मायके चली जाऊंगी। दीदी के घर, मम्मी के घर से दीदी का घर ज़्यादा दूरी पे नहीं है, वही आधे घंटे का रास्ता है ना। तो अभी मैं गाड़ी हिल रही है ना इसलिए। तो फ्रेंड्स अगर मेरा ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दीजिएगा। और अभी मैं रखती हूँ, तो बाय बाय फ्रेंड्स, बाय बोलो।
बाय।
तो अभी मैं रख रही हूँ फ्रेंड्स, मिलती हूँ एक नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में आप लोग के साथ।